गुडिया बेटी आप ये सूखे तिंके घौंसले में लगाओ और मैं कुछ सूखी लकडिया लेकर आती हूँ फिर मम्मा चडिया लकडिया लेने चली जाती है जैसे ही मम्मा चडिया वहां से जाती है वहां शरार्ती जग्गु कवा आ जाता है तिंकों का घोंसला, मेरे ममा पापा ने तो बड़ा लकडियों का घर बना लिया है तो फिर हम क्या करें, आप जाएं यहां से जाता हूँ, पहले तुम्हें थोड़ा तंग तो कर लू ऐसा कहते हुए जगू, गुडिया के घोंसले में से सूखा घास उठा उठा कर फैंकने लगता है रुको रुको जगू, तुम ये क्या कर रहे हो? मैं तुम्हारा घोंसला तोड़ा हूँ, देखने ही रही हो क्या? गुडिया का बनाया हुआ सारा खोंसला तोड़कर जगू वहां से भाग जाता है और गुडिया बैठ कर रोने लग जाती है चिडिया ने भी लकडिया जमा कर ली थी, वो अपने घर वापिस उड़ती है ये क्या हुआ बेटी, ये सब किस ने किया? ममा, जगू कवे ने किया है ये सब वो शरारती कवा, मैं अभी उसकी मा को बताती हूँ जाकर अपनी ममा के साथ जगू कवा अपने ख़य के बाहिर ही बैठा हुआ था ममा, ममा आगे छोटी जडिया जडिया भी पहुँझ जाती है गोरी, तुम्हारे बेटे ने मेरा सारा घोंसला तोड़ दिया है चुपकर जाओ चोटी जडिया बड़ा संदर थाया तुम्हारा घोंसला दो-चार तिंके ही तो थे मेरे बेटे ने गिरा दिये तुम फिर से उठा कर रख लो मैंने और मेरी बेटी ने सारा दिन मेहनत करके वो तिंके लगाए थे तो फिर जाओ, पुलीस को बुला लो जो करना है करो तुम्हारी तो बेटी है ना बेटा नहीं है इसलिए चोटी चिडिया, तुम जलती हो मेरे शेड जवान बेटे से मेरी बेटी तुम्हारे इस आवारा और आलसी बेटे से अच्छी है ये कहते हुए चिडिया वहां से चली जाती है कुछ दिनों बाद जगुकवा एक अमरूद के पेड़ पर बैठा हुआ था ये भी कच्चा, मैं फैंक देता हूँ ये भी कच्चा है, ये स्वादिस्ट नहीं है वो उस पेड़ के अमरूद तोड़ तोड़ कर फैंके जा रहा था ये सब देह कर एक दोता वहां आता है डुष्ट कवे, ये क्या कर रहे हो तुम क्यों कच्चे फल तोड़ तोड़ कर फैंक रहे हो ये पेड़ तुम्हारा तो नहीं है, मैं तो फैंकूंगा तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले सारी अमर जैसी जबान तुम्हारे ममा पापा ने इस्तमाल की ऐसी ही तुम्हारी है, बत्तमीच कवे, मैं अभी तुम्हारी मा को जाकर बताता हूँ जाओ जाओ, ममा कहेगी, आगे हो मोटी चौँच वाले थोते गोरी, तुम्हारा बेटा बहुत बिगड चुका है, उसने आज हमरूत के सारे कच्छे फल तोड़ तोड़ कर फैंक दिये है मोटी चौँच वाले मिठू देखा देखा मिठू अंकल, मैंने कहा था ना चुपकर जगू, अगर तुम सब को मेरा बेटा अच्छा नहीं लगता तो तुम सब ये जंगल छोड़ कर किसी और जंगल में चले जाओ जो जी में आएगा करेगा मेरा बेटा पच्छताओगी, एक ना एक दिन तुम पच्छताओगी मिठू गुसे में वहां से चला जाता है दूसरे दिन जगू कबूतर चाचा के पास जाता है कबूतर चाचा जंगल में गन्ने का रस बेचा करता था जगू कबूतर से कहता है चाचा कबूतर चाचा कबूतर आपकी पतनी चहट से गिर गई है आप जल्दी घर जाए तुम्हें किस ने बताया बेटा मैंने खुद देखा है कबूतर चाचा कबूतर वहाँ से भाग जाता है भाग गया कबूतर चाचा मेरे जूट को सच समझ कर भाग गया आज मैं जी भर के गन्ने का जूस पिऊंगा मजा जाएका आज फिर जगू चाचा कबूतर की मशीन में गन्ना लगा कर रस निकालता है बेख्याली में जगू का पंक रस निकालने वाली मशीन में फंस जाता है वो बहुत चिलाता है बचाओ बचाओ कोई मुझे बचाओ मगर वहाँ कोई होता तो उसे बचाता उसका पंक कट जाता है गोरी जगू का पता चला बहुत दुख हुआ एक एक था मेरा बेटा चड़िया अपाहिज हो गया अब कैसे जिन्दगी गुजारेगा मेरा बेटा गोरी बेहन बच्चों को शरारत से रोकना चाहिए मगर आपने हमेशा जगू को शरारत करने पर शाबाश दी जगू रोते हुए चड़िया से ऐसे कहता है कालू कवा शाम को अपने खर लोड़ता है गोरी जल्दी से खाना लाओ बहुत फोक लगी है आज तुम भूके ही रहोगे मैंने कितनी बार बोला है मुझसे नहीं चलती अब लकड़ियों के चुलहे में आग मुझे भी चुड़िया की तरहा गैसलंडर लाकर दो सिलंडर पैसों काता है मैं कैसे ला दू तुम्हें गैसलंडर मेरा सारा रंग काला हो गया है जब मैं भिहा कर इस घर में आई थी तो गोरी चिटी थी देखो तुमने मेरा क्या हाल बना दिया है ये सुनकर कालू कवा हंसने लग जाता है हम कवे जितने काले हो उतने ही सुन्दर लगते है और रही बात सिलंडर की तुम चिंता न करो मैं आज रात कुछ ना कुछ करता हूँ फिर जैसे ही आधी रात होती है कालू कवा अपने घर से निकलता है उसे मालूम था कि चिडिया के घर में गैसलंडर है वो सीधा चिडिया के घर जाता है वो खिड़की में बैठ कर देखता है वा रे चिडिया तुमने मेरा काम अहसान कर दिया कालुकवा आहिस्ता से चिडिया के घर में घुश जाता है और चिडिया का गैस लंडर चुरा कर वहां से भाग जाता है सुभा हो जाती है गुडिया गुडिया बेटी उठो कोई चोर हमारा गैस लंडर चोरी करके ले गया है ममा ये कौन हो सकता है? ऐसा कौन कर सकता है? वो मा बेटी परेशान हो जाती है और अपना गैस का सिलंडर ढूंडने घर से निकलती है अभी इसे छुपा कर रखना, इसे इस्तमाल करना मैं अभी रंग लेकर आता हूँ और हम इस सिलंडर पर रंग करके इसका रंग तब्दील कर देंगे ताकि चिडिया को पता ना चले कि ये सिलंडर उसका है जल्दी आना पती जी मैं बहुत एकसाइटिड हूँ सिलंडर चलाने के लिए कवा जाता है और कबूतर चाचा की दुकान से एक रंग की बोतल लेता है चिडिया भी वहाँ आ जाती है कवे भीया मेरा गैस सिलंडर चोरी हो गया है होगा मुझे क्या मालूम कवा ऐसा कहते हुए रंग की बोतल लेकर वहाँ से भाग जाता है घर जाकर वो रंग करके सिलंडर का रंग तबदील कर देता है अब छोटी चिडिया देख भी ले तो पहचान नहीं सकेगी कि ये सिलंडर उसी का है कालू जी अब जल्दी से मुझे ये सिलंडर चालू कर दो ताके मैं खाना बना सकूँ कालू सिलंडर चलाने की पूरी कोशिश करता है मगर वो नहीं कर पाता गोरी मैंने पहले कभी सिलंडर से आग नहीं चलाई मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि ये कैसे चलेगा कालू जी तुम्हारा मामा बहुत सियाना है जाओ और जल्दी से अपने मामा जी को बुला कर लाओ शायद उसे मालूम हो हाँ गोरी मैं अभी मामा जी के पास जाता हूँ मिठू भैया मेरा गैस सिलंडर किसी चोर ने चोरी कर लिया है आपने देखा तो नहीं किसी को नहीं चोर जब सिलंडर चलाएगा तो जरूर पकड़ा जाएगा तुम चिंता ना करो कालू कवा भी अपने मामा जी के पास पहुंचाता है मामा जी बहुत मुश्किल से मैंने चोरी के घर से सिलंडर चोरी किया है मगर हमें मालूम नहीं के उसे चलाएंगे कैसे कैस को सिलंडर चलाना कौन सा मुश्किल काम है मैं तुम्हारे सा जाता हूं और देखता हूं कैसे नहीं चलता गया सिलंडर कालुकवा और उसका मामा वहां से उड़ते हैं हाँ चिडिया क्या हुआ तुम यहां क्यों आई हो मुझे आपके घर कुछ देखना है क्या देखना है यही बता दो आंटी हमारा सिलंडर चोरी हो गया है हम वो ढोंड रहे है चिडिया गोरी कवी के घर में चली जाती है गोरी ये निया सिलंडर तुमने कब लिया? क्या? तुम्हारा क्या ख्याल है? कि एक तुम्हारे पास ही गैस सिलंडर है? ये निया सिलंडर मेरी माने मुझे बहजा है चले ममा, यहां तो हमारा सिलंडर नहीं है चिडिया रुको जाते जाते मुझे ये तो बता दो कि इसे कैसे चलाते हैं वो ऐसा है ना मुझे मालूम नहीं कि सिलंडर चलाते कैसे हैं इस बटन को सीधा गुमाने से गैस खुल जाती है और फिर चुलहे को आग लगाने से आग जल पड़ती है चिडिया वहां से चली जाती है कितनी चलाक है तो गोरी चिडिया का सिलंडर चोरी किया और उसी से चलाना भी सीख लिया फिर गोरी कवी सिलंडर से गैस खोलती है ओहो मैं तो भूल ही गई घर में तो आग जलाने के लिए माचिस भी नहीं है गैस खुली थी इसलिए घर में गैस भरती रहती है कालू भी अपने मामा जी को लेकर आ जाता है मामा जी अब जल्दी से इस सिलंडर से चुलहा जला दे हमें मामा जी अपने बैक से माचस निकालता है और जैसे ही दिया सलाई जलाता है इस बड़ा दिमापा होता है और सब उड़ जाता है वहां धुआ ही धुआ था गोरी कवी तो कोई चुड़ाय लग रही थी और कालू और उसका मामा भूद दिख रहे थे गोगगेस पहले ही खुली थी भांजे वो सब एक दूसरे का मूँ देखते रह जाते हैं ना सिलेंडर बचा था ना उनका घर ऐसे कवों को चुड़ी की सजा मिलती है